हेलो बच्चों, good morning to all of you. मैं अमित कुमार दुबे क्लास नाइन के बच्चों को ऑनलाइन क्लास में हार्दिक स्वागत करता हूं। तो बच्चों, जैसा कि तुम पता होगा, है ना, तुम्हारे नए सेशन में जो एसएसटी का सिलेबस है उसमें तुमको चार बुक पढ़ना है, है ना, जो अलग-अलग सेक्शन में दिए हुए, जैसे हिस्ट्री का एक अलग बुक होगा, ज्योग्राफी का एक अलग बुक होगा, सिविक्स का एक अलग होगा जिसको पॉलिटिकल साइंस कहेंगे हम लोग यहाँ पर। यहाँ पर उसमें पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड कम और उसमें पॉलिटिकल बातें ज़्यादा दी गई है, इसलिए उस बुक को तुम पॉलिटिकल साइंस की बुक कह सकते हो। ये वॉल्यूम वन तुमको पढ़ना है और वॉल्यूम टू टेन में पढ़ना है, ठीक है। और इकोनॉमिक्स को इस नाइन क्लास में तुम्हारे वो प्रीवियस क्लासेस के सिलेबस जैसे उसे अलग कर दिया गया है। वहाँ पर केवल तीन ही पढ़ना पड़ता था, बट यहाँ पर आपको चार बुक पढ़ना है, ठीक है। हिस्ट्री का एक अलग है, ज्योग्राफी है, सिविक्स है और इकोनॉमिक्स है। तो जैसा कि बच्चों पूरे भारत में राष्ट्रीय पैटर्न जो है, नेशनल करिकुलम है, उसके अकॉर्डिंगली एनसीईआरटी की बुक सबसे बेस्ट मानी जाती है और इस सिलेबस में तुमको ये पढ़ना पड़ता है, ठीक है। तो ये मैं बुक के प्रारंभ में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया दिया हुआ है और उसमें आर्टिकल बारह से पैंतीस के बीच में जो तुम लोग क्लास एट में पढ़ भी चुके हो फंडामेंटल राइट के बारे में, तो मैं चाहूँगा कि इस बुक के जो पहला पेज में दिए हुए हैं फंडामेंटल राइट, जिसमें राइट टू इक्वलिटी है, है ना, राइट टू फ्रीडम है, राइट टू अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन है, है ना, right to freedom of religion है, है ना, कल्चर एंड एजुकेशनल राइट है और राइट टू the constitutional remedy. इस तरीके से छः है, तुमको पता भी होगा। और वहाँ पर क्लास एट में हम लोगों ने बताया भी था कि आर्टिकल बारह से लेकर के पैंतीस के बीच में, है ना, ये कॉन्स्टिट्यूशन के भाग तीन में ये बातें उल्लेख की गई है। तो हर एक मतलब पढ़ने लिखने वाले स्टूडेंट को इसकी जानकारी रखनी चाहिए जो बुक में दिए हुए भी पहले से तुम, है ना, इसको अच्छे से स्टडी करके इसको जानो। मान लो कि तुमसे कोई पूछता है कि तुम अपना फंडामेंटल राइट बताओ, तो तुम्हें ये सब बातें बतानी चाहिए। वो कोई भी कॉमनली तुमसे क्वेश्चन पूछ सकता है, तो इसको आप कर लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट है अपने कॉन्स्टिट्यूशन का हमारा प्रियम्बल होता है, जिसमें जस्टिस की बात की गई है, न्याय की बात की गई है, लिबर्टी फ्रीडम की बातें की गई है, समानता की बातें की गई है, फ्रेटर्निटी की बातें की गई है, है ना। और उसमें सेकुलरिज्म है, एक्सप्रेशन, बिलीव, फेथ, है ना, worship, social economical and political justice, है ना, सोशलिस्ट, सेकुलर, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, है ना, ये सब बातें हमारे प्रियम्बल में की गई है। और हम इसको जब पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि हमारा संविधान कितना समृद्ध है और कितना न्याय के सिद्धांतों पर आधारित है। ठीक है बच्चों, अब हम यहाँ पर देखेंगे कंटेंट्स को। ठीक है, तो आपको पूरे वन ईयर में, है ना, पाँच छः चैप्टर पढ़ना है, जिसमें देखो पहला चैप्टर है इंडिया साइज एंड लोकेशन, दूसरा है भारत के जो फिजिकल फीचर्स के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, फिजिकल फीचर्स ऑफ इंडिया। तीसरा ड्रेनेज सिस्टम है, ये नेचुरल जिससे नदियाँ होती है और जो भी जो भी ऐसे हमारे चैनल होते हैं जिसके माध्यम से हमारा पानी की निकास की व्यवस्था होती है, उसको ड्रेनेज कहते हैं। तो इस पर सारी चीज़ों पर हम लोग डिटेल्स में चर्चा करेंगे, पहले हम इसके कंटेंट्स को देख लेते हैं। चौथा क्लाइमेट के बारे में, आजकल वर्तमान में तुम देख रहे हो बहुत सारी जगहों पर लोग चर्चा कॉमनली क्या करते हैं कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग इफेक्ट है, है ना, इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन this that, सब इसमें हम लोग पढ़ेंगे, जिसमें तुम्हारा वो N R C P national ये सॉरी इसमें तुम्हारा क्लाइमेट और उससे रिलेटेड जो भी हमारे चीज़ें होगी उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। Natural vegetation and wild life, population, यहाँ डेमोग्राफिकल रिपोर्ट हम लोग पढ़ेंगे। हालांकि इसी पॉपुलेशन का एक इकोनॉमिकल एस्पेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन ये चैप्टर हमारा इकोनॉमिक्स में भी तुम्हें पढ़ना है, लेकिन हम यहाँ पर डेमोग्राफी पढ़ेंगे पॉपुलेशन में, जैसे देश की कुल आबादी कितनी है, पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है, लिंगानुपात कितना है, डेथ रेट क्या है, बर्थ रेट क्या है, है ना, देश का I M R infant mortality rate जो होता है वो हमारा क्या है, है ना, लाइफ सस्टेनिंग एज क्या है, उसके ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर पर भी थोड़ी बहुत चर्चा हम लोग करेंगे, लिटरेसी रेट क्या है। चूँकि किसी भी देश की जो पॉपुलेशन एनालिसिस होती है वो उस देश का सबसे एक ट्रैक रिकॉर्ड होता है कि वहाँ की जनसंख्या है कितनी पढ़ी लिखी है, कितनी योग्य है, कितना स्वस्थ है, कितने उसमें वर्किंग है, एक्टिव है, डिपेंडेड है, इंडिपेंडेंट है। ठीक है, तो ये पूरे कंटेंट्स में ये तमाम चीज़ें तुमको एक साल में पढ़ना है, जिसमें हम आज कन्विंस करेंगे कि आप लोगों को ना चैप्टर वन है ना, देखो यहाँ पर लिखे हुए हैं इंडिया साइज एंड लोकेशन, जिसमें एक हमारा वर्ल्ड का फिगर इंडिया एंड वर्ल्ड दिखा रहा है, जिसमें कंटिनेंटल फॉर्म में नॉर्थ अमेरिका की बातें हो रही है, साउथ अमेरिका की बातें हो रही है, है ना। यहाँ पर देखो अफ्रीका हो गया, यूरोप हो गया, एशिया हो गया और ये ऑस्ट्रेलिया हो गया। तो ये कॉन्टिनेंट हमारे हो गए। और ये देखो अपना इंडिया है ना, और इसके अलावा ओशियंस को भी दिखाया गया है। ये यानी कि ग्लोबल फिगर तुम्हारे सामने है पूरे वर्ल्ड का, जिसमें हम लोग भारत के, और यहाँ देखो इंडिया साइज एंड लोकेशन, ठीक है ना, भारत का विश्व में क्या अभी आ, कितना बड़ा आकार उसका है क्षेत्रफल दृष्टिकोण से, वो हमारे लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूडनल कंडीशन में कहाँ पर सिचुएटेड है। तो उस पर हम जस्ट वर्कआउट कर रहे हैं, उस पर हम बनाएंगे तो तुम लोग के साथ शेयर करेंगे। तो इसके बाद में ये पेज नंबर तुम्हारा टू है, जिसको अभी तुम कंसल्ट करो तुम लोग। और यहाँ देखो ये फिगर में दिए हुए हैं कि साउथ, ये नॉर्थ टू साउथ कितना है हमारा टोटल डिस्टेंस, है ना, तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। और दूसरा है हमारा इधर वेस्ट टू ईस्ट की तरफ में, ये टोटल हमारा डिस्टेंस कितना है, उससे हम एरिया निकाल सकते हैं। इसके अलावा देखो ये लैटिट्यूडनल जो हमारा सिचुएशन है आठ डिग्री चार मिनट का, और यहाँ पर है तुम्हारा सैंतीस डिग्री छः मिनट का। इसके बाद में अड़सठ डिग्री सात मिनट और संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट का है। और यहाँ पर देखो seven largest country of the world, दुनिया की सबसे बड़ी कंट्री है जो क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से यहाँ पर दिए हुए हैं, जिसमें रसिया एक नंबर पर है, कनाडा है, यूएसए है, चाइना है, ब्राज़ील है, ऑस्ट्रेलिया है और अपना इंडिया है। तो अपना इंडिया का टोटल हमारा सातवां स्थान इसमें तुमको दिखा रहा है, ठीक है। तो ये पेज तुम्हारा थ्री पर है। इसके बाद नेक्स्ट है इंडियाज़ नेबर्स के बारे में। तो हम चाहेंगे कि ये पेज नंबर जो फोर है इंडिया नेबर्स के पहले, यानी कि आप लोग यहाँ से स्टार्ट करिए शुरू से और काफ़ी गहन स्टडी करो, रीड बिटवीन the line. देखो हमने भी इसमें स्टडी किया है कहीं कहीं, तो उसमें लाइन हमने ड्रॉ किया है और जो कन्विंस कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंगली तुम लोग अभी पढ़ाई करो और इस पर व्यवस्थित और एक डिटेल्स हम प्रोग्राम बना करके तुम लोग से नेक्स्ट क्लासेस में विजिट करते हैं। आपको यहाँ तक पढ़ाई करनी है। पेज नंबर फोर के इंडिया नेबर्स और उसके ऊपर में पूरा टोटल तुमको पढ़ाई करनी है, ग्राफ को देखना है, कंसल्ट करना है, ये फिगर को देखना तुम्हें है, यहाँ पर इस ग्राफ को कंसल्ट करना है और ये ऐसे करके। तो आप पेज नंबर वन से ले करके पेज नंबर फोर तक आप सभी स्टडी करें और उस पर हम डिटेल चर्चा अगले वीडियो में बना करके तुम लोग को हम भेजते हैं। ठीक है बच्चों, सारे बच्चे ध्यान से सुनिए और जितना कहा जा रहा है घर में इसका फ़ायदा उठाइए। सभी बच्चों से एक विनम्र आग्रह है, इस इस बात को काफ़ी गंभीरता से लें और अपनी पढ़ाई को सुचारू रूप से चलाने में खुद सहयोग करें। ठीक है बच्चों, चलो thank you.